Hello aspirants, I welcome you all at Parcham classes. आज के सेशन में देखिए हम लोगों को Fundamental Duties करना है। ये एक छोटा टॉपिक है बट इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ठीक है। तो अभी तक हम लोग पार्ट वन, टू, थ्री एंड फोर देख चुके हैं। ये पार्ट फोर ए है। अब मैंने आपको ये बताया था जब कभी भी बड़ी अल्फ़ाबेट्स होंगी तो यानी वो कुछ अमेंडमेंट से ऐड हुआ है, यानी पूरे का पूरा पार्ट ही, पूरी फंडामेंटल ड्यूटी ही कुछ अमेंडमेंट करके कॉन्स्टिट्यूशन में फिर ऐड हुआ, ठीक है। तो हमें पार्ट फोर ए यानी आर्टिकल इक्यावन कैपिटल ए यानी कुछ संशोधन हुआ है, कुछ अमेंडमेंट हुआ है, उसके बारे में पढ़। आगे बढ़ने से पहले आपको बताएं कि SSC जनरल अवेयरनेस का एक कोर्स चल रहा है जिसके अंदर हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी, इकोनॉमी सब कुछ इंक्लूडिंग स्टैटिक जीके सब कुछ कवर करवाया जा रहा है। सारा बैच आपको रिकॉर्डेड फॉर्मेट में मिलेगा, ठीक है। आप लोग एनरोल कर सकते हैं PARCHAM Classes की ऐप डाउनलोड करके। एक कोर्स SSC इकोनॉमिक्स का चल रहा है और एक कोर्स SSC Polity का चल रहा है। तीनों ही कोर्सेज पे अगर आपको दस प्रतिशत की छूट चाहिए then use code Payal ten, ताकि आप तीनों ही कोर्सेज पे SSC general awareness, polity and economy तीनों ही कोर्सेज पे आप छूट प्राप्त कर सकते हैं। अब देखो PARCHAM Classes के बारे में एक और खास बात मैं आपको बता दूं, कोई कॉम्बो लेना चाहता है तो ले, अगर कोई कॉम्बो नहीं भी लेना चाहता, भाई किसी को सिर्फ पॉलिटी पढ़ना है या सिर्फ इकोनॉमी पढ़ना है या फिर सिर्फ एक ही टॉपिक आपको एक ही सब्जेक्ट करना है, तो अलग अलग सेपरेट बैचेस भी आप ले सकते हो पर्टिकुलर सब्जेक्ट, ठीक है। अभी आगे बढ़ते हैं, हम लोग इंट्रोडक्शन को पढ़ते हैं कि Fundamental Duties क्या है। मेरा हमेशा वाला तरीका, जैसा मैंने आपको बताया हुआ है कि हम कभी भी ऐसे स्लाइड से डायरेक्ट नहीं पढ़ेंगे, हम पहले उसको समझेंगे, ठीक है, हम पहले उसको समझेंगे। अब देखो जो आपका फंडामेंटल ड्यूटी है, मैंने आपको क्या बताया, इसका आर्टिकल पता होना चाहिए, तो ये आर्टिकल इक्यावन ए है, ठीक है। आर्टिकल क्या है, आर्टिकल इक्यावन ए है, ठीक। कौन से पार्ट में है, पार्ट फोर ए की बातें हैं। जिस समय हमारा संविधान बना है उस समय फंडामेंटल ड्यूटी नाम का कोई भी चैप्टर इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में नहीं था। फोर्टी सेकेंड amendment act 1976 में Swaran Singh Committee के कहने पर, किसके कहने पर, Swaran Singh Committee के कहने पर हम लोगों ने ये नया पार्ट जो है जिसको फंडामेंटल ड्यूटी कह रहे हैं, इसको ऐड किया भारत के संविधान में। और ये आइडिया ये हम लोगों ने कहाँ से कॉपी किया है, या मैं कहूँ इसका सोर्स क्या है, हमने रशिया के कॉन्स्टिट्यूशन से Fundamental Duties को इंक्लूड किया है। देखो जो फंडामेंटल ड्यूटी है, बहुत सारी डेमोक्रेटिक कंट्री ऐसी है जहाँ पे फंडामेंटल ड्यूटी नाम की कोई चीज़ होती नहीं है। भारत के अलावा जापान एकमात्र ऐसा डेमोक्रेटिक कंट्री है, जापान ऐसा एकमात्र डेमोक्रेटिक कंट्री है जिसने अपने कॉन्स्टिट्यूशन में फंडामेंटल ड्यूटी शामिल की है।
अब जिस समय Swaran Singh Committee ने ये बताया कि हमको ऐसे Fundamental Duties ऐड करनी चाहिए और उसके कहने पर हम लोगों ने फोर्टी सेकेंड Amendment Act 1976 से पार्ट फोर ए जो है वो शामिल कर दिया। पार्ट फोर ए आर्टिकल 51 ए जो है वो हमने शामिल कर दिया, ठीक है। लेकिन उस वक्त हमने केवल 10 फंडामेंटल ड्यूटी शामिल की थी, केवल 10 ड्यूटीज, 10 मौलिक कर्तव्य शामिल किए थे। जो इलेवेंथ फंडामेंटल ड्यूटी, आज के दिन टोटल 11 फंडामेंटल ड्यूटी है, शुरुआत में केवल 10 थी, ठीक है। जो इलेवेंथ फंडामेंटल ड्यूटी है, इलेवेंथ फंडामेंटल ड्यूटी वो हमने 86th constitutional amendment act 2002 से शामिल की है। 86th constitutional amendment act 2002 से हमने फंडामेंटल इलेवेंथ फंडामेंटल ड्यूटी शामिल की है, ठीक है। तो प्रश्न ये आएगा इनकी जरूरत क्यों पड़ी और इसको इसी वक्त 1976 में ही इंदिरा गांधी क्यों इसको ऐड कर रही है। देखो, इस समय देश के अंदर इमरजेंसी चल रही थी। इस समय देश के अंदर इमरजेंसी ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ जून 1975 से लेके और लगभग 1977 तक देश के अंदर नेशनल इमरजेंसी चल रही थी। उस समय प्रधानमंत्री थी हमारी श्रीमती इंदिरा गांधी। तो इंदिरा गांधी मैडम ने ये काम किया हुआ था, इमरजेंसी लगाई हुई थी और देश के अंदर बहुत सारे विद्रोह चल रहे थे, लोगों के दिमाग में रोष फैला हुआ था, जिसके चलते इंदिरा गांधी ये समझाना चाहती थी कि इस देश के प्रति आपके कुछ कर्तव्य हैं, इस देश ने आपको अधिकार दिए हैं, इस देश ने हमको इतने इंस्ट्रक्शंस दिए हैं कि आप लोगों के साथ क्या-क्या बर्ताव करना है, आपको क्या-क्या प्रोवाइड कराना है, उसके बावजूद आप इतनी तोड़फोड़ मचा रहे हैं, आप देश की चीज़ों को, मॉन्यूमेंट्स को नुकसान पहुंचा रहे हैं, देश के तिरंगे का अपमान कर रहे हैं, तो आपकी भी कुछ अपने देश के प्रति ड्यूटी बनती है। तो वो duty as a reminder Indira Gandhi ने ये शामिल करवाई फोर्टी सेकेंड Amendment Act 1976 से। शुरुआत में 10 हुई थी, बाद में 11वीं फंडामेंटल ड्यूटी ऐड हुई। एक एक करके सब समझते हैं कहाँ पे है ये आर्टिकल। मैंने आपको बताया कि पार्ट फोर ए आर्टिकल 51 ए ओरिजिनल कॉन्स्टिट्यूशन में नहीं थे, ये केवल सिटीजन्स के लिए होते हैं, नागरिक के लिए होते हैं, सिर्फ नॉन सिटीजन्स के लिए नहीं होते। फोर्टी सेकेंड Amendment Act 1976 में इमरजेंसी के दौरान इनको शामिल किया है। ये सारी सिविक और मॉरल ड्यूटीज को फुलफिल करता है। शुरुआत में 10 फंडामेंटल ड्यूटी ऐड की गई, इलेवेंथ फंडामेंटल ड्यूटी 86th amendment act 2002 से ऐड की गई। सरदार Swaran Singh Committee के कहने पे हमने ये काम किया। J S Verma committee, Jagdish Sharan Verma committee भी इसी से रिलेटेड है, ठीक है। हमने ये यूएसएसआर के कॉन्स्टिट्यूशन से लिया है। ज्यादातर डेमोक्रेटिक कंट्री में फंडामेंटल ड्यूटी नहीं है, like America, France, Canada, Germany नहीं है, लेकिन जापान के अंदर, Japan is the only democratic country other than India. India को छोड़ के जापान एकमात्र ऐसा डेमोक्रेटिक कंट्री है जहां पे फंडामेंटल ड्यूटीज जो है वो शामिल की गई है वहां के संविधान, ठीक है। इसके बाद फीचर्स क्या है? फंडामेंटल ड्यूटी नॉन जस्टिसिएबल होंगी, मतलब कोई भी सुप्रीम COURT डायरेक्टली नहीं जा सकता, ये नॉन जस्टिसिएबल होगी। लेकिन पार्लियामेंट अगर कानून बना दे पार्लियामेंट अगर उन चीज को लेके कानून बना दे तो वो इम्पोज हो जाएंगी। वैसे नॉन जस्टिसिएबल है, आप डायरेक्टली सुप्रीम COURT नहीं जा सकते, लेकिन अगर आपके उन ड्यूटीज को लेके लॉ बन जाते हैं और आपने अगर वो लॉ तोड़ दिया है तो आपको सजा होगी। सिर्फ सिटीजन्स को मिलेंगे ये, फॉरेनर्स के लिए नहीं है। सिविक और मॉरल ड्यूटी ये देते हैं, ठीक है। ये इंडियन ट्रेडिशन, माइथोलॉजी और रिलीजन और प्रैक्टिसेस की वैल्यूज को शो करता है, ठीक है। अभी आगे बढ़ते हैं। वाई फंडामेंटल, इनको फंडामेंटल क्यों कहते हैं? क्योंकि, क्योंकि इनकी वजह से ही, इनकी वजह से ही आप किसी एक देश के सभ्य नागरिक कहलाए जाएंगे। किसी भी देश के नागरिक कहलाने के लिए आपके अंदर अपने देश के प्रति ये सब फंडामेंटल बातें होनी चाहिए, इसलिए इसको फंडामेंटल ड्यूटी कहते हैं। तो ऐसी कौन-कौन सी बात थी जो सरदार Swaran Singh Committee ने तो बताई थी लेकिन हमने मानी नहीं। उन्होंने बहुत सारी बातें बताई, उनमें से केवल आठ बातें हमने मानी थी, दो और ऐड की फिर बाद में। लेकिन ऐसी कौन सी बातें थी जो कमेटी ने तो बताई थी लेकिन हमने नहीं मानी, उसको देखते हैं। देखिए ऐसी कौन सी बातें थी। एक तो उन्होंने ये कहा था कि अगर कोई इन ड्यूटीज को ना माने तो आप उनको पनिश करो, ठीक है, आप उनके ऊपर पनिशमेंट लगाओ बहुत भयंकर वाली। हमने ये बात नहीं मानी। हमने क्या कहा कि हम लॉ बनाएंगे, जिस चीज के लिए कानून आपको कंप्लाई करने के लिए बताएगा केवल वही बातें लागू ना होने पे हम पनिश करेंगे। हर तरीके की फंडामेंटल ड्यूटी के लिए हम कोई पेनल्टी, कोई सजा नहीं लगाएंगे। हम कानून के सहारे से इस काम को पूरा करेंगे, लेकिन अभी हम कोई पेनल्टी नहीं लगा रहे हैं। दूसरा क्या कहा गया कि जो भी पेनल्टी लगेगी, जो भी सजा आप दोगे, किसी कोई अपनी ड्यूटी पूरी नहीं कर रहा है और जो भी आप सजा दोगे वो सजा COURT के अंदर जाके कोई चैलेंज नहीं कर सकता, COURT के अंदर जाके कोई चैलेंज नहीं कर सकता। हमने वो बात भी उनकी नहीं मानी, क्योंकि हमने सजा ही नहीं लगाई तो हम COURT वाली बात क्यों मानेंगे। और इन्होंने ये कहा था कि टैक्सेस को पे करना भी फंडामेंटल ड्यूटी होगा सिटीजन का, हमने ये बात भी नहीं मानी। तो ये तीन बातें ऐसी थी जो कमेटी की हमने नहीं मानी। कई बार ये सवाल बन जाता है। अब कौन-कौन सी ग्यारह फंडामेंटल ड्यूटी हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर है उसको देखते हैं। सबसे पहले अपने संविधान से बंधे रहो, ठीक है, अपने देश के आइडियल्स की रिस्पेक्ट करो, नेशनल फ्लैग का, नेशनल एंथम का आदर करो। अगर आप उनको नुकसान पहुंचाते हो, तिरंगे को जला रहे हो, नेशनल एंथम का नुकसान कर रहे हो, यानी उनको डिसरिस्पेक्ट कर रहे हो, तो नेशनल ऑनर एक्ट 1971 के अकॉर्डिंग आपको सजा मिलेगी, ठीक है। To cherish and follow the noble ideals, अपने देश के जो नेशनल स्ट्रगल के अंदर जो आइडियल्स थे उनको फॉलो करना, ठीक है। आप नहीं भी कर रहे हो तो कोई कानून इसके लिए नहीं बनाया, आपको कोई सजा नहीं मिलेगी। To uphold and protect the sovereignty, unity and integrity of India, देश की अखंडता, सुरक्षा का ध्यान रखना। अगर आपने ऐसा नहीं किया तो अनलॉफुल एक्टिविटी प्रिवेंशन एक्ट 1967 के अंडर आपको सजा मिलेगी। देखो यहाँ क्या बताया जा रहा है, कि जो भी चीज़ लागू करवानी है ना, पेनल्टी वाली चीज़, तो उसके लिए अलग से कानून बना दिया गया है, लॉ बना दिया गया है, ठीक है। जैसे मैंने क्या कहा, मैं तो आतंकवादी बनूंगी और मैं तो देश को नुकसान पहुंचाऊंगी, देश की इंटीग्रिटी को नुकसान पहुंचाऊंगी, तो इस अनलॉफुल एक्टिविटी प्रिवेंशन एक्ट के तहत मुझे सजा मिलेगी। अपने देश की रक्षा करना और नेशनल सर्विसेज देना, इसके लिए कोई कानून नहीं बनाया, पर ये एक फंडामेंटल ड्यूटी है। अपने देश की हार्मनी को प्रमोट करना, भाईचारे को प्रमोट करना, एक दूसरे के साथ किसी तरीके का भेदभाव नहीं करना, किसी को अछूत जैसा फील नहीं कराना, विमेन की डिसरिस्पेक्ट नहीं करना, विमेन को डेरोगेटरी फील नहीं कराना, इसके लिए कानून बना हुआ है protection of civil right act 1955, ठीक है। फिर अपने देश के रिच हेरिटेज और कल्चर, कल्चर को आपको वैल्यू करना है, प्रिजर्व करके रखना है। फिर आपको आपके देश के नेचुरल एनवायरनमेंट की रक्षा करनी है, वाइल्ड लाइफ की, फॉरेस्ट लेक्स की रक्षा करनी है। अगर नहीं करोगे तो वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 के अंडर आपको सजा मिलेगी। साइंटिफिक टेम्पर, भाई ये घोर अंधविश्वास में मत चले जाओ, साइंटिफिक टेम्पर डेवलप करो, ह्यूमैनिज्म को, spirit of inquiry and reform को डेवलप करो, ठीक है। Prevention of damage to public property act के अंदर क्या कहा गया, आपको आपके देश की जो संपत्ति है उसकी रक्षा करनी है और वायलेंस को एब्जॉर्ब करना है। आप देखना यहाँ उन उन चीज़ों के लिए ही कानून है जो उस समय हो रहा था। लोग तिरंगे का अपमान कर रहे हैं, लोग प्रॉपर्टी को खराब कर रहे हैं, तो ये कहा कि ये कानून बन गया है। अपने देश के हर इंडिविजुअल के एक्सीलेंस के लिए काम करना है ताकि अपना देश जो है, जो अचीव करना चाहता है, हायर लेवल ऑफ अचीवमेंट्स मिल सके। अपने देश के लोगों को, जितने भी बच्चे हैं, देखो जो गार्जियन है, जो आपके अभिभावक हैं, जो आपके पेरेंट्स हैं, उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि आप अपने स्टूडेंट्स को 6 से 14 वर्ष की आयु में पढ़ाई करवाओ। 86th amendment act 2002 से ये 11th fundamental duty हमने शामिल की है। तो ये 11 फंडामेंटल ड्यूटी हम लोगों ने देखी। अभी क्योंकि टॉपिक बहुत छोटा था तो इसके प्रैक्टिस क्वेश्चन भी मैंने साथ में ही डाल दिए हैं। तो कौन-कौन से प्रैक्टिस क्वेश्चन है देखिए। अभी हमने टॉपिक किया है तो आप जल्दी से, अभी हमने टॉपिक किया है तो आप जल्दी से इन क्वेश्चंस के आंसर करेंगे, ठीक है। सबसे पहला क्या है, सबसे पहला सवाल, which of the following country does not have fundamental duties in their constitution? कौन से देश के अंदर फंडामेंटल ड्यूटी नहीं है, ठीक है। आई थिंक ये ब्लर हो रहा है बार बार, हम्म अभी ठीक है। कौन से देश के अंदर फंडामेंटल ड्यूटी नहीं है? वो कह रहा है रशिया, इंडिया, जापान, जर्मनी। देखो रशिया से हमने लिए हैं, इंडिया में है ही, और मैंने कहा जापान एकमात्र ऐसी डेमोक्रेटिक कंट्री है जहां पे फंडामेंटल ड्यूटीज जो है वो लागू की जाती है। जर्मनी एक ऐसा है जहां पे फंडामेंटल ड्यूटीज नहीं होती, तो आंसर क्या आ जाएगा, डी, फंडामेंटल, वो जर्मनी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, fundamental duties are in which part of Indian constitution? कौन से भारतीय संविधान के कौन से पार्ट में फंडामेंटल ड्यूटी आती है?
पार्ट थ्री के अंदर Fundamental Rights, पार्ट फोर के अंदर डीपीएसपी, फोर ए में Fundamental Duties और पार्ट फोर बी कुछ होता ही नहीं है, तो आंसर क्या आ जाएगा? पार्ट फोर ए। ठीक है, पार्ट फोर ए के अंदर ये आता है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, Fundamental duties were added by which constitutional amendment act? कौन से कॉन्स्टिट्यूशनल Amendment Act से Fundamental Duties शामिल की गई? फोर्टी सेकेंड constitutional amendment act से ये शामिल की गई है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, how many fundamental duties were suggested by Swaran Singh committee? Swaran Singh committee ने कितनी Fundamental Duties बताई थी? ठीक है, उन्होंने हमको टोटल, उन्होंने हमको टोटल दस फंडामेंटल ड्यूटी बताई थी। उनमें से कुछ बातें हमने नहीं मानी, कुछ बातें हमने मान ली। ठीक है, तो उनकी वर, उनकी जो सजेशंस है उनमें से आठ फंडामेंटल ड्यूटी हम लोगों ने मानी थी, उनकी बताई हुई आठ फंडामेंटल ड्यूटी हमने मानी थी। ठीक है, अगला है how many fundamental duties were added by forty second amendment act? Forty second amendment act से कितनी Fundamental Duties आपने ऐड की? हमने दस की थी और eighty six constitutional amendment act से ग्यारहवीं और ऐड कर दी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following is not a fundamental duty mentioned in article fifty one A? इनमें से कौन एक फंडामेंटल ड्यूटी नहीं है? अपने देश की सॉवरेनिटी, यूनिटी और इंटीग्रिटी, ये तो फंडामेंटल ड्यूटी है। देश को रक्षा करना ये भी है, नेचुरल एनवायरनमेंट को प्रोटेक्ट करना ये भी है, कोऑपरेटिव सोसाइटी बनाना ये आपके डीपीएसपी में आता है, ये आपके फंडामेंटल राइट में आता है, लेकिन फंडामेंटल ड्यूटी में नहीं आता। तो आंसर क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा डी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है eleven eighty six constitutional amendment act से क्या बात ऐड की गई थी? यही कहा था कि गार्जियन की रिस्पॉन्सिबिलिटी है छह से चौदह वर्ष के बच्चों को आपको शिक्षा दिलवानी है। तो आंसर क्या आ जाएगा? डी। ये तो हमने माना ही नहीं था, ये भी कोई फंडामेंटल ड्यूटी नहीं है, ये है लेकिन एटी सिक्स से नहीं आया है। ठीक है, उसके बाद अगला क्वेश्चन क्या है? अगला क्वेश्चन जो है, एक मिनट, नेक्स्ट क्वेश्चन है Fundamental duties are confined to, किसको, किसके लिए होती है फंडामेंटल ड्यूटी? सिटीजन के लिए, फॉरेनर्स के लिए, दोनों के लिए या किसी के लिए भी नहीं? केवल सिटीजन के लिए होती है, फॉरेनर्स के लिए नहीं होती। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है? कहता है वर्मा कमेटी जो नाइनटीन नाइंटी नाइन में आई है, जगदीश शरण वर्मा कमेटी, वो किससे रिलेटेड है? अभी हमने देखा वो Fundamental Duties से ही रिलेटेड है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है? कहता है consider the following statements regarding fundamental duties. इन कथनों पे विचार करना है। It was added to the constitution in nineteen sixty seven, गलत, इन नाइनटीन सेवेंटी सिक्स। ठीक है, पहला तो जहां दिख रहा है आपको काट देना है, ये कट गया, आंसर तो आपको मिल ही चुका है। सेकंड कहता है सरदार Swaran Singh Committee के कहने पे हमने ये किया, बिल्कुल सही। शुरुआत में दस फंडामेंटल थी, इलेवेंथ बाद में ऐड हुई है, सही है। ड्यूटी टू पे टैक्सेस एक फंडामेंटल ड्यूटी है, ये गलत है। ठीक है, duty to pay fundamental taxes duty नहीं है। ठीक है, तो आंसर क्या आ जाएगा? टू एंड थ्री, आंसर आ गया A, two and three. Next question क्या कहता है? Which of the following duties have been prescribed by Indian Constitution as fundamental duty?
आपकी इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन आपको कौन कौन सी फंडामेंटल ड्यूटी फॉलो करने को कहता है? ये बीईओ 2020 में सवाल आया हुआ है। Duty to pay income tax ये नहीं आएगा, तो जहां दो दिख रहा है कट कर दो। आंसर तो आ गया वन थ्री फोर। अपने देश की रक्षा करना, अपने देश के कल्चर को प्रोटेक्ट करना, अपने देश की पब्लिक प्रॉपर्टी को प्रोटेक्ट करना, तो answer will be one three and four. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन शायद ये आप वाला है। यस, ये आंसर आपको देना है, ये जो आंसर देना है ये आपको देना है। ये कहता है which of the following is not part of fundamental duties under constitution. UPPSC 2015 का है। इनमें से कौन एक फंडामेंटल ड्यूटी का पार्ट नहीं है? अपने देश की देश की रक्षा करना, अपने देश के रिच हेरिटेज और कल्चर को वैल्यू करना, विलेज पंचायत ऑर्गेनाइज करना और अपने देश की पब्लिक प्रॉपर्टी को सेफगार्ड करना। आपको बताना है इनमें से कौन एक फंडामेंटल ड्यूटी नहीं है। ठीक है, उम्मीद करती हूँ आप इसका सही आंसर कमेंट सेक्शन में देंगे। अब हम president, vice president, prime minister, इन सब चीज़ों को शुरू करेंगे नेक्स्ट सेशन से। Thank you so much, take care, bye bye.